ओम नमः शिवाय। प्रिय दर्शकों, आज मैं जो उपाय लेके आया हूं ना, वो महादेव की कृपा है, उपाय नहीं है। ये महादेव ही चाह रहे हैं इस उपाय को करके आप ना अपने को सुखी बना सके, अपने जीवन को आनंदित बना सके। करना क्या है ये भी बताएंगे, पूरी विधि बताएंगे। वीडियो को पूरा देखिएगा और जो भी उपाय बता रहा हूं ना उसे पूरा करिएगा, क्योंकि ऐसा दोबारा मिलने वाला नहीं है। हो क्या रहा है इस शिवरात्रि को, इस महाशिवरात्रि को? महा शिव यानी कल्याण, रात्रि मतलब क्या है? रात्रि मतलब जिसे हम घोर कहते हैं, अंधकार कहते हैं, उसी अंधकार से प्रकाश की ओर ले जाने वाली ये रात्रि है। और इस रात्रि का विशेष महत्व है। लोग सुबह सुबह जाते हैं, जल चढ़ा देते हैं, सुबह ही सारी पूजा कर लेते हैं। अरे भैया छोड़ो सुबह को, उस घोर रात्रि को देखो, उस घोर रात्रि को जानोगे तभी तो अघोर बनोगे ना तुम, तभी तो तुम सारे समस्याओं से निकल सकोगे। और ये वीडियो ही महादेव की कृपा से आप लोगों को मिल रहा है। करना क्या है देखो भाई, इस महाशिवरात्रि का जो संयोग बन रहा है ना, इसमें तीन नक्षत्र इंपॉर्टेंट है। कौन कौन सा? श्रवण, धनिष्ठा और शतभिषा। ये मैं छोटे वीडियो में समझा नहीं सकता, आगे बताऊंगा कभी। ये तीनों नक्षत्र हैं क्या? चंद्रमा जो हमें जीवन देता है, उसके बाद मंगल यानी धनिष्ठा जो मेरे अंदर पुरुषार्थ देता है, जिससे मैं इस जीवन को जी सकूं, और जब मैं जीवन को जीने के लिए तत्पर होता हूं तो मेरे अंदर इच्छा जागती है, जो राहु है, जो हमारी डिजायर है कि हमें ये कर लेना है, हमें ये कर लेना है, ये कर लेना है। और ये चीजें जब पूरी नहीं होती तो हम परेशान होते हैं और हताश होते हैं। और इनका न पूरा होना ये हमारे पिछले जन्म के ऋण से है, श्राप से है, भूत प्रेत तंत्र मंत्र जादू टोना, इन सब चक्करों से है, जिसे आप तरह तरह के लोगों के पास जाके इसका समाधान पूछते रहते हैं, लेकिन आपको नहीं पता है आपका समाधान इन्हीं महारात्रियों में छिपा हुआ है। सिर्फ एक रात्रि और कुछ पल आपको इन सबसे मुक्त कर सकते हैं। चलिए ज्यादा समय नहीं लेते हुए आपको बताते हैं क्या करना है। देखिए बंधु, इस महाशिवरात्रि के रात्रि में आपको 11 दाने अखंडित अक्षत के लेने हैं, 11 दाने लाल मूंग के लेने हैं अखंडित, और 11 दाने काली उड़द के लेने हैं, वो भी अखंडित। जो मैं समय बता रहा हूं शिवरात्रि का, उस समय में यह खेल करना है। करना क्या है, आपको किसी भी पास के शिवालय जाना है और रात्रि को 7 बजे से 9 बजे के मध्य आपको अपने राइट हैंड में साबुत अक्षत को रखना है और ऐसे मुट्ठी को बंद करना है और सांब सदा शिवाय भगवान शंकर और माता पार्वती को मन ही मन प्रणाम करना है और प्रणाम करके अपनी व्याधि उन्हें बतानी है। शारीरिक व्याधि बना, बतानी है, मानसिक व्याधि बतानी है, रोग बताना है, दोष बताना, जो भी है वो आप उनसे बताएंगे। उसके बाद इस तरह से हाथ को रखेंगे, बाएं हाथ को रखना है, हमेशा बाएं के ऊपर राइट रखा, दाहिना, दाहिना रखा जाता है। यहां पे आप दाहिने मुट्ठी के ऊपर बायां हाथ ऐसे कर देंगे और क्या बोलेंगे, ओम श्राम श्रीम श्रौं सह चंद्रमसे नमः, ग्यारह बार बोल के आपको ये अखंडित अक्षत महादेव के शिवलिंग पर चढ़ा देना है ऐसे करके, और प्रणाम करके चले आइए या बैठे रहिए जैसी आपकी इच्छा। उसके बाद दूसरा जो समय शुरू होता है वो रात्रि को दस से ग्यारह बजे के मध्य का है। आपको फिर मंदिर जाना है। क्या लेके जाना है? लाल मसूर, वही खड़ी मसूर, अखंडित मसूर, उसे अपने राइट हैंड पे रखना है, ऐसे मुट्ठी बंद करना है, ऐसे ढकना है और इस मंत्र को बोलना है। क्या मंत्र है? ओम क्राम क्रीम क्रों सह भौमाय नमः। ओम क्राम क्रीम क्रोम सह भौमाय नमः, ऐसा बोल के ये भी आपको महादेव के शिवलिंग पर ऐसे करके चढ़ा देना है। अपनी प्रार्थना कर लेनी है, अपने व्याधियों को बता देना है, कर्म क्षेत्र की व्याधियों को बता देना है, चले आना है। अभी एक पहर और बाकी है जो राहु का है, जो रात्रि का है, जो छाया का है, और छाया जिसका प्रतिबिंब कहां है ये आपको नहीं पता है। रात्रि को बारह बजे से एक बजे के मध्य ग्यारह साबुत काली उड़द लेनी है, उसे भी ऐसे ही राइट हैंड में रखना है, ठीक उसी प्रकार बायां हाथ ऊपर करना है और इस मंत्र को बोलना है। मंत्र क्या है? ओम प्राम प्रीं प्रों सह शनिश्चराय नमः। ओम प्रांग प्रीं प्रों सह शनिश्चराय नमः। ये बोल के ना आपको महादेव के ऊपर चढ़ा देना है। ग्यारह बार ओम नमः शिवाय या सांब सदा शिवाय नमः बोल के भगवान से प्रार्थना करनी है और एक एक दाना तीनों से उठाना है। नहीं मिलेगा तो कोई बात नहीं, वहां भैया पुष्प ही उठा लेना जो चढ़ा होगा। अगर मिल जाए आपके दाने तो तीनों उठाना है और सर से ना उठा के उसी मंदिर के बाहर आना है। सर से एंटी क्लॉकवाइज घुमा के किसी भी पीपल के वृक्ष के पास दूर से फेंक देना है। आपकी याधि व्याधि सब समाप्त हो जाएगी। हर हर महादेव।